नमस्कार, Avani Hindustani की तरफ से भारत माता की जय। इस देश में तीन तरीके की पार्टी है। एक है देश हित और देश हित में काम करने वाली भाजपा, दूसरी है सत्ता की लालच में किसी भी हद तक गिरने वाली कांग्रेस, और तीस-, तीसरी है गिरगिट पार्टी। गिरगिट पार्टी यानी कि आप पार्टी। गिरगिट पार्टी मैं उसको इसलिए बोलती हूँ क्योंकि हर बार उसके रंग बदलते रहते हैं। उसके जितने भी बड़े नेता हैं वो इतने कांडबाज है कि जिनका बैकग्राउंड अगर आप जानोगे तो आपको लगेगा कि आपके घर पे जो नौकर या गाड़ी साफ करने वाले आते हैं उन लोगों का कैडर इन लोगों से बहुत बड़ा है। अगर हम देखने जाए तो टिकट ब्लैक या संजय सिंह जो दस का बीस दस का बीस करता था शुभम थिएटर सुल्तानपुर में, वो इनका सीएम कैंडिडेट है यूपी के लिए। और यहाँ पर भी वो लोग गुजरात में भी सपने देख रहे हैं कि वो लोग इलेक्शन लड़ेंगे, तो उसकी पूरी गारंटी है कि सारी की सारी सीटों पर तुम लोगों की जमानतें जब्त होगी, पहली बात। दूसरा कि गुजरात की गादी पे है ना घुंघरू सेठ, वो बैठेगा जो अपने आप को ज़मीन के स्तर पर रखकर काम करेगा। गुजरात की गद्दी पर वो बैठेगा जो अपने आप को जनता का नौकर समझ के काम करेगा। और तुम तो खुद चिल्ला चिल्ला कर बोल रहे थे दिल्ली का मालिक हूँ मैं, दिल्ली का मालिक हूँ, तो ये मालिक वाली सरकार ना गुजरात में कभी नहीं चलेगी। दूसरा, गुजराती ना हमेशा दिल से नहीं दिमाग से सोचते हैं, इसलिए दुनिया में डंका बजता है गुजरातियों के नाम का। तो तुम जैसे गिरगिटों को पहचानने की अगर असली किसी में ताकत है ना तो वो हम गुजराती है। तो सारी की सारी सीटों पर इतने गंदे तरीके से हारोगे ना कि दूसरी बार ना इलेक्शन की विंडो पर फॉर्म लेने तक तुम लोग जाओगे नहीं, उसकी गारंटी है। ये मोदी का गुजरात है और ये मोदी का ही गुजरात रहेगा। और तो ये सपने देखना बंद करो। और आप पार्टी के लोगों का ना हमेशा एक कॉमन एक रहा है, ये लोग ना मार खाने में माहिर है। खुजली वाले ने भी बहुत बार थप्पड़े खाई है, जाहिर जनता ने उनको ठोका है तबीयत से। और यहाँ गुजरात में ना विंटर में, मतलब ये सर्दियों के मौसम में मेथी पाक बनता है, गुजरात का स्पेशल है। तो आप पार्टी के जो अभी यहाँ जो चिरकुट जो, अ, चिल्लर पब्लिक जो घूम रही है आप पार्टी की, वो आए दिन मेथी पाक खाती रहती है। तो मैं गुजरात की जनता को बोल रही हूँ कि जिसका जो निशान है ना उस पार्टी के लोगों का उसी से आप लोग स्वागत करें इलेक्शन के टाइम पे। जैसे भाजपा के लोग वोट मांगने आते हैं आप उसको कमल दीजिए क्योंकि उनका निशान है। कांग्रेस के लोग आते हैं तबियत से उठाकर चाटा लगाइए क्योंकि उसका निशान पंजा है। और अगर आप पार्टी के लोग आपके वहाँ आए तो आपको पता ही है क्या करना है, फटाफट काम वाली को बोलना है झाड़ू मारना बंद करो, झाड़ू लाओ और नवाजो इनको तबियत से। भारत माता की जय। और हाँ, मोदी का गुजरात, भाजपा।